प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है REEWA जिले की चिट्ठी। आलेख ब्रजेश पांडे, वाचन स्वर शेख महाजबीन अलमास। लगभग 350 वर्ष पुराने REEWA जिले में कानून के छात्रों के लिए विधि पंचम वर्षीय कोर्स शुरू होने जा रहा है। प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने विधि महाविद्यालय के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण किया। इसकी कुल लागत छह करोड़ तेरह लाख रुपए होगी। अब तक स्ववित्तीय ठाकुर रणमीत सिंह महाविद्यालय में विधि के लिए तीन वर्षीय पाठ्यक्रम चल रहा था, जो 1942 से संचालित था। इस नए पाठ्यक्रम के शुरू होने के बाद विधि के क्षेत्र में रोजगार मूलक शिक्षा को बढ़ावा प्राप्त होगा। REEWA जिले में कुपोषण को दूर करने के लिए नवजीवन अभियान चलाया जा रहा है। अभियान का प्रथम चरण जनवरी तथा दूसरा फरवरी माह में चलाया गया था, तो तीसरा चरण एक मार्च से शुरू किया गया था। इसका शुभारंभ REEWA जिले के सांसद श्री जनार्दन मिश्र ने किया। कार्यक्रम को जमीनी रूप देने के लिए REEWA कलेक्टर डॉक्टर इलैया राजा टी ने कलेक्ट्रेट सभागार में एक आवश्यक बैठक ली, जिसमें महिला एवं बाल विकास विभाग, नगर निगम, ग्रामीण विकास विभाग, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने बैठक में हिस्सा लेकर अपने अपने सुझाव व्यक्त किए। REEWA जिले में कोरोना टीकाकरण के तीसरे चरण का शुभारंभ हो चुका है। इस हेतु जिले भर में चौदह टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। ये टीके सप्ताह में सोमवार, बुधवार, गुरुवार तथा शनिवार को लगाए जा रहे हैं। टीका लगाने का समय प्रातः नौ बजे से शाम पांच बजे तक के लिए निर्धारित किया गया है, जिसमें बुजुर्गों तथा गंभीर रूप से ग्रसित व्यक्तियों को प्राथमिकता के आधार पर टीकाकरण किया जाना है। इस तीसरे चरण में REEWA सांसद श्री जनार्दन मिश्र ने स्थानीय कुशाभाऊ ठाकरे जिला चिकित्सालय में बनाए गए टीकाकरण केंद्र में अपना परिचय पत्र देकर पंजीयन कराया और कोरोना का टीका लगवाया। उनका टीका नर्स कुमकुम सिद्दीकी तथा ज्योत्सना गौतम ने लगाया। टीकाकरण के बाद सांसद श्री मिश्र ने कहा कि कोरोना का अब तक कोई कारगर उपचार नहीं है, जिससे बचाव के लिए निःशुल्क टीकाकरण शासकीय अस्पतालों में किया जा रहा है। हर व्यक्ति अपनी बारी आने पर कोरोना का टीका अवश्य लगवाए। तेरह मार्च को प्रातः ग्यारह बजे से कलेक्ट्रेट कॉन्फ्रेंस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान निर्धारित एजेंडा बिंदुओं की जिलेवार समीक्षा करेंगे। वहीं सुरक्षाकर्मियों की भर्ती हेतु विकासखंड स्तरीय जिला रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी स्वप्निल वानखेड़े ने बताया कि जिले के बेरोजगार युवकों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए एसआईएस संस्था द्वारा विकासखंडों के माध्यम से पंजीयन कर प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसमें चयनित युवकों को प्रारंभिक तौर से नौ हजार पांच सौ रुपये प्रति प्रशिक्षणार्थी से लेकर उसमें प्रशिक्षण एवं नियोजन के लिए भेजा जाएगा। REEWA विधायक पूर्व मंत्री श्री राजेंद्र शुक्ल ने पंडित एस एन शुक्ला विश्वविद्यालय के अधिनियम विधेयक में संशोधन की मांग करते हुए इसका पूरा नाम पंडित शंभूनाथ शुक्ला विधेयक किए जाने की मांग की है।
जिसका समर्थन विधानसभा अध्यक्ष श्री गिरीश गौतम, विधायक केदारनाथ शुक्ला तथा विपक्ष के विधायक डॉक्टर गोविंद सिंह ने भी किया। उल्लेखनीय है कि पंडित शंभुनाथ शुक्ल विंध्य क्षेत्र के प्रथम मुख्यमंत्री थे। किसानों को उनकी उपज का अधिकतम लाभ देने के लिए शासन द्वारा समर्थन मूल्य पर फसल की खरीदी की जाएगी। इस हेतु गेहूँ, चना, मसूर एवं सरसों की खरीदी के लिए पंजीयन की तिथि निर्धारित की गई है। मध्यप्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष श्री गिरीश गौतम छह मार्च को तीन दिवसीय प्रवास पर REEWA पहुँचे। विधानसभा अध्यक्ष खुले वाहन में जुलूस के साथ नगर के प्रमुख मार्गों से होते हुए एनसीसी परेड ग्राउंड में आयोजित स्वागत समारोह में पहुँचे। विधानसभा अध्यक्ष का अभिनंदन एवं स्वागत आम जनता, पंचायती राज संस्थाओं तथा विभिन्न संस्थाओं ने किया। समारोह में सांसद श्री जनार्दन मिश्रा ने पूर्व मंत्री एवं विधायक श्री राजेंद्र शुक्ल, गुढ़ विधायक श्री नागेंद्र सिंह, विधानसभा अध्यक्ष श्री गौतम को संघर्ष की प्रतिमूर्ति बताया और कहा कि श्री गौतम हर दल हर व्यक्ति के अपने हैं, सबको उनसे क्षेत्र के विकास की आशा है। REEWA संभाग के कमिश्नर श्री राजेश कुमार जैन ने 28 फरवरी को शासकीय सेवा के बाद सेवानिवृत्त हो गए हैं। एक अच्छे टीम वर्क के साथ संभाग के विकास को उत्तरोत्तर दिशा देने के लिए उनका कार्यकाल हमेशा यादगार रहेगा। मध्यप्रदेश पावर ट्रांसमिशन के प्रबंध संचालक इंजीनियर सुनील तिवारी ने गर्मी के पहले बिजली लाइनों के कार्य को पूरा करने के निर्देश दिए हैं। इस हेतु उन्होंने REEWA तथा सतना जिले का भ्रमण किया तथा REEWA सीधी क्षेत्र में 132 के वी मड़वास लाइन को भी जल्द से जल्द पूरा करने का अधिकारियों को निर्देश दिया। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में शहीद हुए REEWA जिले के ग्राम बरछा ककहरा के वीर सपूत लक्ष्मीकांत द्विवेदी के परिवार को मध्यप्रदेश सरकार द्वारा एक करोड़ रुपए, एक मकान तथा परिवार के एक सदस्य को नौकरी देने की घोषणा की गई है। आज उनके गृहग्राम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की ओर से मध्यप्रदेश पिछड़ा वर्ग तथा अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री श्री रामखेलावन पटेल ने शहीद को श्रद्धा सुमन अर्पित कर परिवार को सांत्वना दी तथा राज्य शासन का संदेश देते हुए बताया कि मुख्यमंत्री जी परिजनों तक स्वतः पहुँचना चाहते थे तथा कहा कि यदि विधानसभा नहीं चल रही होती तो वह यहाँ आते। उन्होंने कहा कि नक्सलियों के संघर्ष कर अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारत माता के अमर शहीद का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। जिला बाल संरक्षण की बैठक छह मार्च को प्रातः ग्यारह बजे से आयोजित की गई। इसी के साथ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की जिला स्तरीय टास्क फोर्स की बैठक भी आयोजित की गई। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।